उत्तर प्रदेश के कासगंज में बड़ा हादसा हो गया है। यहाँ 40 लोगों से भरी ट्रैक्टर-ट्रॉली तालाब में पलट गई है। जानकारी मिली है कि हादसे में 22 लोगों की मौत हुई है। इनमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। फिलहाल मौके पर बुलडोजर से रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। घायलों को जिला अस्पताल रेफर किया गया है। बताया जा रहा है कि सभी लोग एटा के जैथरा के रहने वाले हैं, जो माघी पूर्णिमा के अवसर पर ट्रैक्टर-ट्रॉली से घाट किनारे गंगा स्नान करने जा रहे थे। तभी रियाफगंज पटियाली मार्ग पर गढ़ई गांव के पास हादसा हो गया। चीखने चिल्लाने की आवाज सुनकर आसपास के लोग पहुंचे। देखते ही देखते बड़ी संख्या में लोग जुट गए। घटना का वीडियो भी सामने आया है। हादसे को लेकर सीएम योगी ने दुख जताया है। उन्होंने हादसे पर तत्काल संज्ञान लिया और साथ ही मृतकों के परिजनों को सहायता देने के निर्देश भी दिए हैं। उन्होंने दो लाख रुपए देने के निर्देश दिए हैं और ऐलान किया है कि घायलों को पचास हजार व सभी का निःशुल्क उपचार किया जाए।